टनल ओपरेशन को साथवा दिन है आज हम आपको दिखा सकते हैं ग्राउंड जीरो पे किस तरह से इसमें पूजा अर्चना की जा रही है और पूजा अर्चना की जा रही है अब बोखनाग देपता की धरती है और कहते हैं ग्रामिन की जब भी कोई कारेश सुरू होता है तो बोखनाग की पूजा की जाती है और बोखनाग का अगर आस्जवाद है तो हर कारेश सपल होते हैं पर यहां पर यह हुआ कि जो मंदिर यहां पर छोटा था उसको तोड़ दिया गया बोखनाग देपता की यहां पर जो संस्ता है उसको मिल रही है तो उसके बाद भगवान जो बोखनाग देपता है उसको परसंद करने की कोशिज की जा रही है ताकि जो आगे का ऑपरेशन है जिस तरह से नहीं मसीन यहां पर पहुँची है जो आगे का ऑपरेशन है वो सपल हो इसके लिए सिल्क्यारा टरनल उत्रकासी लेकिन हम ने का थोड़े इसको बाहरी कहतो ठीक हो तो भकमान बाउखना की किरवा हो जाए और इन प्रानी को बच जाए यह चाली साथ में जो अंदर चनल के अंदर फसे हैं यह जो बाहर आ जाए तो मंदर को लोगों मंदर की पली है मंदर मंदर कुछ नहीं पहले वो प्रा होता है वो जो लगाए वो पर उसे जन्रा इसलिए कि भगवान बॉखना का है कि सुरक्षितिन को बाहर ले भगवान में आस्ता ही कहेंगे कि टनल में पिछले साथ दिनों से रेस्क्यू ऑपरेशन के दोरान जो बादाएं आ रही हैं उसको दूर करने के लिए आज भगव पर मंदिर बना दिया गया कामरेपरसन राकेस रावत के साथ सुनील नौपरबाद सिल्क्यारा उत्तरकासी आजए लगवी पार विए ग्यारा उत्तरकासी